महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, यानी कि जिसे हम nrega कहते हैं। तो nrega में जितने भी एम्प्लॉयमेंट है, जितने भी कर्मचारी हैं, आप वो देख सकते हैं कि किनके किनके job card बने हुए हैं। nrega के तहत आपके गांव में या फिर अपने क्षेत्र में आप देख सकते हैं किनके किनके job card बने हुए हैं, किसने कितना दिन कौन से कामों में जो है साथ दिया है, यानी कौन कौन सा काम किया हुआ है और उनके job card में कितना पैसा अमाउंट यानी कि आया हुआ है, वो सारी चीज़ें आप इस video में देख सकते हो। इस video में मैं आपको वही चीज़ बताऊंगा कि आप अपने क्षेत्र के किस तरीके से job card list को डाउनलोड करेंगे और साथ ही साथ उसमें आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से एम्प्लॉयज़ ने कहां-कहां काम किए हैं, कितने दिन काम किए हैं और उसके job card में कितने अमाउंट प्राप्त हुए हैं। वो सारी चीज़ें आप इस video से सीख सकते हो। मैं आपको सारी चीज़ें क्लियरली बताने वाला हूं, तो video को बिना स्किप के एंड तक ज़रूर देखें। तो चलो video को शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल के गूगल क्रोम को ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना होगा nrega, ठीक है। nrega टाइप करके आपको सर्च कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ग्राम पंचायत का। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ग्राम पंचायत पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ग्राम पंचायत पर क्लिक कर दोगे उसके बाद nrega का साइट आपके सामने इस तरह से आ जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिख जाए। यहाँ आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको सेकंड नंबर में ध्यान देना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जनरेट रिपोर्ट्स का, उसके यहाँ पे देख सकते हो job card, जॉब स्लिप या फिर इसमें काफ़ी तरह के ऑप्शन है। तो आपको यहाँ पे job card पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप job card पर क्लिक कर दोगे उसके बाद यहाँ से आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ से एक स्टेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपना फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करना है, यानी कि आप किस साल का देखना चाहते हैं। तो हम 21-22 का देखेंगे तो यहाँ पे आपको 2021-22 में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट पर सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करोगे। तो डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे आपको अपना ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पंचायत का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप अपना पंचायत को सिलेक्ट कर दोगे, ठीक है। यहाँ से अपने पंचायत को सिलेक्ट करने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप प्रोसीड पर क्लिक कर दोगे उसके बाद यहाँ कुछ इस तरह से डैशबोर्ड आ जाता है। यहाँ दोस्तों हमको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं।
तो यहाँ आपको पहले वाले नंबर पर ध्यान देना है। यहाँ से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी तरह का ऑप्शन है। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। चार नंबर में यहाँ देखो job card या फिर एम्प्लॉयमेंट रजिस्टर का ऑप्शन हमें मिलता है। तो यहाँ आपको job card पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप job card पर क्लिक कर दोगे उसके बाद दोस्तों आपके पंचायत में जितने भी जितने भी एम्प्लॉयमेंट है, जिसके जिसके भी job card बने हुए हैं, सभी के लिस्ट यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हो इस पंचायत में टोटल 1790 job card बने हुए हैं, यानी कि एक हज़ार सात सौ पंचानवे लोगों ने, सॉरी कितना, एक हज़ार सात सौ नब्बे लोगों ने जो है nrega के तहत job card बनवा लिया है और इसमें काम करते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से आपको किसी का डिटेल से दिखाता हूँ। यहाँ से आपको नाम देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको job card नंबर देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको अपना job card नंबर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से आप अपने नाम से भी सर्च कर सकते हो। तो यहाँ से मैं आपको एक job card खोल के दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक job card नंबर को जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए मैंने job card नंबर पर क्लिक कर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारे सामने job card खुल के आ चुका है, जो कि नाम यहाँ पे हमें दिख रहा है उपेंद्र नंदा, ठीक है। उपेंद्र नंदा नाम का एक कैंडिडेट है। यहाँ पे एक आदमी है जिसका जो है यहाँ पे job card आ चुका है और यहाँ पे आप उसका फ़ोटो भी देख सकते हो। यहाँ से आपको अपना फ़ोटो देखने को मिल जाता है। फ़ोटो के ऊपर में यहाँ पे आपको फैमिली आईडी भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम, साथ में यहाँ पे एज और बैंक पासबुक यहाँ का, यानी कि आपका बैंक जो आ, कौन सा बैंक है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको अपना एड्रेस भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं आप आपको बताऊंगा कि आपने कहाँ कहाँ काम किया है, वहाँ जो यहाँ पे आपको वो चीज़ देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो वर्क नेम आपको देखने को मिल रहा है, I A Y house I A registration number, यानी कि इसने जो पीएम आवास मोदी आवास है उसमें इसने काम किया हुआ है और उसके तहत जो इसको कितना पैसा मिला है यहाँ पे आप लोग टोटल अमाउंट भी देख सकते हो। एक बार इसे दो हज़ार नौ सौ बिरानवे रुपया मिला है और एक हज़ार बिरानवे रुपये एक बार इससे मिला हुआ है। तो टोटल इस तरह से आप देख सकते हैं कि आपके अकाउंट में कितना पैसा आवे, आए हुए हैं job card के थ्रू और आपने कहाँ कहाँ किस डेट को काम किया है वो सारा चीज़ आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों यही था प्रोसेस। आप इस तरीके से अपना job card को फाइंड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप उसमें सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं कि आपको कितने पैसे मिले हुए हैं job card के थ्रू। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो या फिर आप हमारे वीडियो से थोड़ी सी भी इम्प्रेस हुए हों तो हमारे वीडियो को लाइक करके यार चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारा सपोर्ट ज़रूर करो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।